Hello friends, welcome to my channel home science. Friends देखिए, आज मैं आपके लिए एक कलर का ये बहुत ही प्यारा सा पैटर्न लेकर के आई हूँ। ये कितना सुंदर डिज़ाइन है और इस पैटर्न को आप बना सकती हैं जेंट्स स्वेटर में और लेडीज़ के भी स्वेटर में बना सकती हैं, ब्लाउज में भी बना सकती हैं। जेंट्स स्वेटर में ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा दिखेगा। देखिए कितना सुंदर दिखता है। इस डिज़ाइन को आप चाहे लाइट कलर में बनाएँ या डार्क कलर में, सभी पर ये डिज़ाइन, सभी कलर में ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा दिखेगा। और देखिए हमारा डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर दिखता है, इसको बनाना भी उतना ही आसान है। तो फ्रेंड्स, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमें चाहिए टू के मल्टीपल फंदे, दो के गुणे दो फंदे लेने होंगे। और फ्रेंड्स, हमारा ये जो डिज़ाइन है चार सिलाई में ही बनकर के कंप्लीट हो जाता है। तो इस पैटर्न को बनाना हम शुरू करते हैं। और देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर लिए हैं टोटल फोर्टीन फंदे, चौदह फंदे लिए हैं। और देखिए हमारी जो पैटर्न की पहली सिलाई होगी वो इस तरह से बनेगी। पहला फंदा हम यहाँ पर बिना बुने ही उतार लेंगे, एक और फंदा बना लेंगे सीधा। और उसके बाद में देखिए किस तरह से बनाएंगे। ये इस जगह पे ये जो पहला फंदा है यहाँ पर हम सिलाई को डालेंगे और एक फंदा इस तरह से बनाएंगे। धागे को आगे लेकर के आएंगे और दो फंदों का एक कर देंगे, धागा फिर से पीछे ले जाएंगे। फिर देखिए हम यहाँ पर ये डालेंगे सिलाई को, यहाँ से एक लूप बनाएंगे, धागा आगे लेकर के आएंगे और दो फंदों का हम यहाँ पर एक फंदा बना देंगे, धागा पीछे। और यहाँ पर ये डाला सिलाई को, एक लूप बनाया इस तरह से और दो फंदों को एक साथ बुन लेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे। तो देखिए पहली सिलाई पर यही दो फंदे हैं, देखिए इन्हीं को आपको रिपीट करते हुए बुनते जाना है। देखिए पहले फंदे में सिलाई को डाला और यहाँ से एक लूप बना लिया और दो फंदे एक साथ, धागा पीछे ले जाएंगे और जो साइड के दो फंदे हैं इनको हम सीधा बुन लेंगे। अब देखिए यहाँ पर आपको ध्यान से देखना होगा, दूसरी सिलाई पर साइड वाला फंदा यहाँ पर बिना बुने उतार लेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा सीधा फंदा दिख रहा है और ये उल्टा फंदा दिख रहा है। अब देखिए इस वाले फंदे को हम इधर लेके आएंगे। तो देखिए क्या करेंगे, पहले हम ये जो सीधी तरफ से उल्टा फंदा है तो इस फंदे को हम पहले बनाएंगे, फिर उसके बाद में इस सीधे फंदे को बना लेंगे। इसी तरह से यहाँ पर करेंगे। देखिए जो हमने फंदा नीचे से उठाया हुआ था और जो फंदा हमारे उल्टा दिख रहा है तो पहले उल्टे फंदे को बुनेंगे और उसके बाद में हम ये जो सीधी तरफ से सीधा फंदा इस फंदे को बुनेंगे।
देखिए, ये उठाया हुआ फंदा है और ये सीधी तरफ़ से उल्टा फंदा है। तो देखिए, इस फंदे को पहले बुनेंगे, फिर उसके बाद में हम ये उठाया हुआ जो फंदा है इसको बुनेंगे। तो दूसरी सिलाई पर यही दो फंदे आपको इसी तरह से बुनने हैं। पहले जो सीधी तरफ़ से उल्टा फंदा है उसको बुनना है इस फंदे को, और जो उठाया हुआ फंदा है इसको हम बाद में बुनेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी यहाँ पर ये दो सिलाइयाँ बन करके कंप्लीट हो गई हैं। अब देखिए तीसरी सिलाई पर किस तरह से बनाएँगे। ये साइड वाला फंदा यहाँ पर हम देखिए बिना बुने ही उतार लेंगे साइड वाला फंदा। अब देखिए ये जो तिरछा फंदा दिख रहा है ये वाला, तो यहाँ पर हम सिलाई को डालेंगे इस तरह से, धागे को आगे लेकर के आएँगे। अब देखिए ये वाला जो फंदा और ये फंदा, इन दोनों फंदों को हम एक साथ बुन लेंगे। धागा पीछे लेकर के जाएँगे। अब ये देखिए जो तिरछा फंदा दिख रहा है, देखिए ऊपर वाला छोड़ करके यहाँ पर डालेंगे सिलाई को इस तरह से, और यहाँ से एक लूप बनाएँगे, धागा आगे लेकर के आएँगे और इस फंदे को और इस फंदे को, इन दोनों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे। धागा पीछे लेकर के जाएँगे। अब देखिए जो फंदा है इसमें सिलाई को डाला हमने, धागा आगे लेकर के आए, दोनों फंदों को एक साथ बुन लिया, धागा पीछे, देखिए। धागा आगे लेकर के आएँगे। अब देखिए दोनों फंदों को उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे। अब देखिए फ्रेंड्स चौथी सिलाई पर आते हैं। अब देखिए सीधी तरफ से मैं आपको तीसरी सिलाई का दिखा दूं। अब देखिए जैसे कि यहाँ पर ये उल्टा फंद, ये देखिए साइड वाला सीधा फंदा, ये उल्टा फंदा, इस वाले फंदे को मैं इधर लेके आना है। तो देखिए उल्टी तरफ से साइड वाला फंदा यहाँ पर बिना बुने उतार देंगे। अब देखिए यहाँ पर हमारा कोई सीधा फंदा नहीं है तो साइड वाला फंदा है, तो इस फंदे को हम ऐसे ही बना लेंगे जो सीधी तरफ से उल्टा है, ठीक है। और फिर इसके बाद में ये वाला जो लूप वाला फंदा है तो इसको हमें यहाँ पर लेके आना है। तो पहले हम इस फंदे को बनाएंगे और फिर इसके बाद में इस फंदे को, पहले इस फंदे को बुनेंगे, फिर इसके बाद में इस फंदे को बुनेंगे।
देखिए साइड में हमारा ये एक फंदा है तो इसको भी हम ऐसे ही बना लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे पैटर्न की तो यही चार सलाइयाँ होती है, इन्हीं को आपको रिपीट करना है, लेकिन किसी को नहीं समझ में आता है तो देखिए फिर से मैं दो सलाइयाँ आपको बना करके दिखा देती हूँ। अब देखिए जैसे कि यहाँ पे ये साइड वाला फंदा है, इसको हम बिना बुने उतार लेंगे और देखिए इस फंदे में हमें एक लूप बनाना है। तो देखिए अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पर ये फंदा दिख रहा है तो इसको हम उल्टा बुन लेंगे, धागा पीछे लेकर के जाएंगे। अब देखिए चैन सी हमारी बनती जा रही है तो इसमें यहाँ पर डालेंगे सिलाई को, इस तरह से एक लूप बनाएंगे और दो फंदों का एक कर दें, क्योंकि हमारी ये डिज़ाइन है तिरछी बनेगी। तो जैसे जैसे यहाँ पे डिज़ाइन ये तिरछी बनती जाएगी और यहाँ पर ये डिज़ाइन है बंद हो जाएगी और दूसरी डिज़ाइन इधर से शुरू हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर डालेंगे फंदे सिलाई को हम और इस तरह से एक लूप बनाएंगे और फिर इसके बाद दोनों फंदों का एक कर देंगे। फिर से देखिए यहाँ पर सिलाई को डालेंगे, एक लूप बनाएंगे और यहाँ पर दो फंदों का एक कर देंगे। ये हम बना रहे हैं पांचवी सिलाई। यहाँ पर डालेंगे सिलाई को, एक लूप बनाएंगे, धागा आगे लेकर के आएंगे और दो फंदों का एक बुन देंगे। देखिए यहाँ पर उल्टा फंदा है तो यहाँ पर ये हमारा सीधा फंदा आएगा। बस इतना आपको ध्यान रखते हुए जाना है, क्योंकि अगला जो डिज़ाइन है वो हमारा इस फंदे से शुरू हो जाएगा। अब देखिए उल्टी तरफ आते हैं, छठी सिलाई पर साइड वाला फंदा यहाँ पर बिना बुने उतार लेंगे और देखिए ये वाला फंदा में इधर लेके आएंगे। देखिए यहाँ पर ये सीधा फंदा है तो हम क्या करेंगे, ये उल्टा फंदा जो है सीधी तरफ से इसको पहले बुनेंगे, उसके बाद में इसको बुनेंगे। सीधी तरफ से हमारा ये वाला फंदा उल्टा है तो पहले हम इसको बुनेंगे और फिर इसके बाद में ये लूप वाला जो फंदा उठाया वो इसको बुनेंगे। तो इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। ये डिज़ाइन बहुत ही बनने के बाद में प्यारा दिखता है, Gents sweater के लिए बहुत ही सुंदर सा डिज़ाइन है। लाइट कलर में भी ये डिज़ाइन सुंदर दिखता है और डार्क कलर में भी सुंदर दिखेगा। देखिए छह सिलाइयों को बनाने के बाद में हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरह से बन करके आया है। तो फ्रेंड्स इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। आपका जो डिज़ाइन है इसी तरह से बनेगा जैसा हमने आपको शुरुआत में ही दिखाया है। देखिए फ्रेंड्स बनने के बाद में मेरा डिज़ाइन है कुछ इस तरह से दिखेगा। देखिए इस तरह से बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन है। तो फ्रेंड्स देखिए, मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुँचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।